हाई फ्रेंट्स में प्रशान्त लूप मैं एक सेरामिक इंजिनेर हूँ जैसे चैनल का नामे सिंपली अबोड़ दाट टाइल स्वामेशा कोशिश रहेगा सिंपल वे मैं आपको टाइलों के बारे में कुछ इंफोर्मेशन देता रहूँ फ्रेंट्स मुझे कुछ कमेंट्स आये थे वहाँ पर पूचा गया था कि अगर आप बात्रूम के फ्लोरिंग के लिए कौन सा टाइल बहुत जादा आपको मार्केट में स्पेशली बात्रूम के लिए जो मिलेगा उसका सर्फेस फिनिस कैसा रहेगा आपको कौन सा टाइल प्रिफेबल रहेगा और उसका प्रैसिंग क्या रहेगा उसके बाले में थोड़ा सा ब्रीफ करने के लिए आपको कोशिश करूँगा अभी तक आप आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब किया नहीं है तो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं जब भी नए वीडियो बनाओ तो डैट आपके पास पहुंचे जब भी आप वाल्ट आल को पर्चेस करने के लिए मार्केट में जाएंगे फ्रेंड्स तो आप यहाँ पर आपको एकमे फोटो में दिखा रहा हूँ आपको जो भी combination में जो वाल्ट अला purchase करेंगे उसका जो भी dark color रहता है उसके combination में आपको companies जो है आपको एक fit बे एक fit मतला 12-12 का जो है anti-skid tile आपको provide करवाता है यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा friends यहाँ आप देख सकेंगे तो यहाँ पर जो finishing होता है exactly इसी finish में जो भी company में आप जाएंगे तो लगबग इस finish में आपको जो company एक fit बे एक fit में आपको tile ले provide करवाएंगे लेकिन इसका जो anti-skid का resistance होता है friends उतना जाधा high होता नहीं है तो मैं आपको specially recommend करूंगा जब भी आप wall tile को purchase करेंगे तब कोई भी brand कर लीजिए कोई भी company का कोई भी surface finish कर लीजिए लेकिन उसके साथ जो company match करकर जो एक fit बे एक fit का tile देते हैं उसको आप कभी भी मत लगाईए आज की दिन अगर में एक best anti-skid की बारे बात करूंगा friends तो आपको market में यह number of option में आपको thethird market में लेगा आपको जो color combination चाही आपको में बात करूंगा है तो आपको 2 feet 2 feet में मिलेगा आपको 2 feet 5 4 feet में मिलेगा आपको आफा सुला इक do an advice की बिए आपको एक टाइले करके या तो मार्केट में आप जब भी पर्चेस करने के लिए जाएंगे एक एंडिस के टाइलों को तो आप जो भी दुखांदर है रिटल रहेगा उनको बोले के रस्टी क्या तो स्लेट फिनिश के टाइल ही आपको दिखाने के लिए यहाँ पर आप देखेंगे इसको स्लेट फिनिश बोला जाता है यहाँ पर आप देखोगे तो होता है के फिरिंश जो सर्फेस जो होता है वो हमेशा इवन होता नहीं है इसको हम लोग सेल्फ स्ट्रक्चर है तो पंच ट कि रहेगा तो भी आपका जो स्कृट होने का चांसर जो होता है बहुत ज्यादा कम हो जाता है जैसे मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स आपको अलग-अलग साइज में भी आपको यह टाइले मार्केट में मिलेगा तो जब भी आप एक बेस्ट बैस्ट की टाइलों को लेने बोले कि रस्टिक सीर्इस में या तो आपको पंच वाला जो सेल्फ स्टर्ट्ट अंसी को दिखाने के लिए अगर प्ले डेखे-जब भी आप बातरूम के लिए अगर टाइलों को लगाने के लिए जाएंगे तो जितना टाइलों में हैं जितना जो सर्फेस रहेगा ऊपर जनरली 35-400 के भीश में आपको एक फीट में टायले आपको विच्टर भीश बॉडई में मिलेगा और आपको 380 रुपई से लेकर आपको 454-480 तक भी आपको शिक्स्टीन में मिलेगा तो फिट बयक्त कि अगर में प्रैसिंग कि अगर मैं बताओंगा फ्रेंड्स तो आपको मिनमम साढ़े 500 उरुक्ए से लेकर आपको साढ़े 600 उरुपे तक मिलेगा प्रैस जो रहेगा फ्रेंड्स आपको मैं 32 प्रैस बता रहा हूं कि उप्रैस जो होता है डिपेंड अपन दा ब्राइंड और लोकेशन जो है चेंज होने का चांस होता है कोशिश के आप फ्रेंड्स आपको आज एक बातरूम के लिए जो एक बेस्ट एंडिस की टैले या आपको किस फिनिश में आपको टैले मार्केट में मिलेगा और प्राइजिंग क्या रहेगा स उसको मैं आपको थरसा ब्रीफ करने के लिए कोशिश किये अगर आपका और भी कुछ क्वाइरिस है तो प्लीज आप मुझे कम्मेंट करें और मैं कोशिश हमेशा करता होंगा कि जो भी आपका क्वाइरिस है उसका सोलूशन देने के लिए